अंतराश्ट्रिय क्रिकेट में 6-gain 6-चक्के लगाने वाले बल्लेबाज बल्लेबाजों के 6-gain 6-चक्के रिकॉर्ड करने के कई अन्योधारन हैं, लेकिन निससंदे सबसे प्रतिष्ठित घटना तब होती है जब इसे अंतराश्ट्रिय मंच पर हासिल किया जाता है। यह एक उपलबदी है जिसे केवल 4 बार हासिल किया गया है, यहां उन 4 अंतराश्ट्रिय खिलारियों की सूची दी गई है जिन्होंने एक ओब में 6 चक्के लगाए हैं। आपको जाना है ये खिलारी कौन से हैं तो वीडियो पूरा देखे और आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो कीजिए नमबर वन हर्शल गिब्स बनाम नीदरलेंड 2007 एक दिबसिय विश्व कप 2007 में दक्षिन अफ्रीका के पूर्व बल्लेबाज हर्शल गिब्स अंतराश्ट्रिय क्रिकेट में 6 गेंद 6 चक के रिकॉर्ड सूची में जगह बनाने वाले पहले खिलारी बने एक शोस्टॉपर गिब्स ने 2007 के एक दिबसिय विश्व कप के दौरान नीदरलेंड के खिल शायद हर्शल गिब्स ने युवराज सिंग को प्रेरित किया क्योंकि कुछ ही महीनों बाद भारतिय ताबीज ने भी 6 गेंद 6 चक का रिकॉर्ड सूची में जगह बनाई सिंग की बीरता इंग्लेंड के खिलाफ दर्बन में 2070-20 विश्व कप के उधगाटन के दौरान हुई इस मामले में गेंदबाज कोई और नहीं बलकी इंग्लेंड के प्रमुक तेज गेंदबाज स्टूर्ड ब्रॉड थे नंबर थ्री की रोन पोलार्ड बनाम श्रीलंका 2021 श्रीलंका का वेस्टिंडीज दौरा वेस्टिंडीज की शांदार शुरुआत के बाद और लगातार लक्षय हासिल करने की दिशा में आगे बढ़ने के बाद अकला धननजे ने हैट्रिक लगा कर श्रीलंका को खेल में वापस ला दिया तभी पोलार्ड बल्लेबाजी करने आए और लक्षय का पीछा करने का फैसला किया और धन्जय की अगली ओब में पोलार्ड ने उन्हें 6 गेंज 6 छक्के लगाए अंतराष्ट्रियस्तर पर एक छोटा सा नाम जसकरन मलहुत्रा न्यू गिनी से एक ओब में 36 रन के लिए गौंडी टोका को हिट करने के बाद 6 गेंज 6 छक्के रिकॉर्ड सूची में शामिल हो गए USA के लिए खेलते हुए जसकरन पहले ही शतक लगा चुके थे और पारी के आखिरी ओब का सामना कर रहे थे उन्होंने लॉंग ओन पर एक बड़े हिट के साथ ओब की शुरुआत की इसके बाद छक्कों को कवर, लॉंग ओफ और पूरे पार्क में शेश गेंदों में फेक दिया जसकरन ने इस प्रक्रिया में 150 रन बनाए और 173 रन बनाकर नाबाद रहे यूएसे कुल 271 रनों के साथ समाप्त हुआ और 135 रनों से मैच जीत गया दोस्तों इस वीडियो में आपके लिए बस इतना ही ऐसे ही रोचक जानकारी देखने सुने के लिए हमारी दूसरी वीडियो को जरूर देखिए और यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कीजिए